नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। यूपी पुलिस की कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में एक उम्मीदवार का एडमिट कार्ड चर्चा में है। उसके एडमिट कार्ड में सनी लियोनी की फोटो लगी हुई है। हालांकि रजिस्ट्रेशन और रोल नंबर में उम्मीदवार का ही नाम है। उसका कहना है कि जब उसने शुरू में अपना एडमिट कार्ड निकलवाया था तब उसकी फोटो ही थी, लेकिन पता नहीं कैसे बाद में ये बदल गया। फिलहाल पुलिस जांच-पड़ताल में जुटी हुई है। बता दें कि जिस उम्मीदवार के पुलिस भर्ती एडमिट कार्ड में अभिनेत्री सनी लियोनी की फोटो लगी थी, उसका नाम धर्मेंद्र कुमार है। धर्मेंद्र महोबा जिले का रहने वाला है। सनी लियोनी की फोटो लगा प्रवेश पत्र सोशल मीडिया में वायरल होने के बाद अधिकारियों ने इसकी जांच शुरू कर दी है। पूरे प्रदेश में परीक्षार्थी के नाम पर सनी लियोनी के नाम और फोटो लगा प्रवेश पत्र जारी होने का मामला सुर्खियां बटोर रहा है। परीक्षार्थी का महोबा जिले से जुड़े होने के चलते यहां की पुलिस भी एक्टिव हो गई है। पुलिस सॉल्वर गैंग की संभावनाओं को देखते हुए बारीकी से जांच कर रही है। वहीं परीक्षार्थी धर्मेंद्र का कहना है कि एडमिट कार्ड में सनी लियोनी का नाम और फोटो कैसे आ गया, उसे इस बारे में कुछ जानकारी नहीं है। मालूम हो कि कन्नौज जिले में सनी लियोनी के नाम से जारी प्रवेश पत्र महोबा के रगौलिया बुजुर्ग गांव निवासी धर्मेंद्र कुमार का पाया गया है। मामला सुर्खियां बना तो रविवार को क्राइम ब्रांच परीक्षार्थी के गांव रगौलिया बुजुर्ग पहुंची और उससे पूछताछ की। धर्मेंद्र कुमार ने बताया कि उसने महोबा एक कंप्यूटर कैफे से पुलिस भर्ती के लिए आवेदन किया था। परीक्षा केंद्र कन्नौज आया था, मगर एडमिट कार्ड में उसके स्थान पर सनी लियोनी की फोटो छपने के कारण वह परीक्षा देने के लिए नहीं हो पाया। वहीं मामले में रविवार को गांव पहुंची पुलिस टीम ने धर्मेंद्र से गहनता से पूछताछ की। अधिकारियों का कहना है कि जांच की जा रही है, जांच के बाद स्थिति स्पष्ट होगी।